तो बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहा था कि भैया प्लीज़ आप एक वीडियो बना दीजिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे। तो फाइनली हम वो वीडियो लेके आ चुके हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किस तरह से होता है और कैसे होता है और क्या होता है, और हम जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दिए थे उस उसका भी बात करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सबको लेके चलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे station master का मास्टर का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो कि जिसका डेट अनाउंस हो चुका है, जो कि कब है हमको आज ही पता चला, इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। ये छब्बीस नौ मतलब छब्बीस सितंबर से लेकर तीस सितंबर, मतलब छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, करीब पाँच दिन चलने वाला है ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो इसके लिए एक क्या होगा कि एक कॉल लेटर जारी होगा आप लोगों को कि किस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। हम लोग के समय में एक एक्सपेक्टेड डेट दे दिया जाता था कि इस दिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो वो हम लोग गए थे उसी दिन। मतलब एक पीडीएफ फाइल बना था जिसमें रोल नंबर था और ऊपर में डेट लिखा हुआ था कि इस डेट को ये रोल नंबर का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो उसी अनुसार हम गए थे। तो हम जो गए थे, तो जैसे आज डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है तो एक दिन पहले ही हम पहुंच गए थे। मेरा document verification South Eastern Railway का जो ये है मतलब हेडक्वार्टर, वो आपका गार्डन रीच कोलकाता में है। तो कोलकाता हम एक दिन पहले ही पहुंच गए थे और अगले दिन एक दिन चले गए थे देखने के लिए कि किस तरह का माहौल है, क्या है, नहीं है, सब कुछ देख के आ गए। फिर अगले दिन हम अपना डॉक्यूमेंट लेके वेरिफिकेशन कराने गए थे। तो आप लोग भी भी ऐसा ही करें कि जहाँ पे हमको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दे मतलब जाना है, उसमें वहाँ क्या करें, एक दिन पहले ही जाके देख ले भाई यहाँ का क्या माहौल है, कैसे होता है, नहीं होता है, सबसे पूछ पाछ ले, मतलब पूरा क्लियरिटी उससे हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा सा मतलब अच्छा लगेगा। इस बार एक नया चीज़ हमको देखने को मिला है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, वो क्या है कि सत्रह नौ दो हज़ार बाईस को एक मतलब लिंक एक्टिवेट होगा आरआरबी के साइट पे ही। वो क्या होगा, उसमें आपको क्या करना होगा, अपना जितना भी डॉक्यूमेंट होगा उसका पीडीएफ मतलब उसको मैं अपलोड करना है। उसमें पीडीएफ फाइल जो है अपना फ़ोटो जो भी है, डॉक्यूमेंट जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, वो आपको उस फाइल मतलब ऑनलाइन सबमिट करना है। तो इसका प्रोसेस क्या होने वाला है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, क्योंकि ये अभी एक्टिव है नहीं। और जो जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि क्या-क्या चीज़ आपको लेके जाना है, तो वो चीज़ आपको अगर खोजना है तो आप चले जाइए। आपका जो जब आप फॉर्म भरे होंगे तो उस समय जो नोटिफिकेशन निकला था RRB NTPC की तरफ से, तो उसमें जो जो चीज़ बोला गया था वही सब चीज़ खोजेगा अभी। तो उसमें क्या-क्या खोजे खोजना होगा उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो हम आप देखिएगा, आप जो नोटिफिकेशन उसको खोलिएगा, आप चाहे अगर नहीं भी होगा तो आप डायरेक्ट लिखेंगे गूगल में जाके RRB NTPC नोटिफिकेशन 2019, तो वो और पीडीएफ लिख दीजिएगा तो डायरेक्ट आ जाएगा, तो उसको वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। पहले तो ये बात कर लेते हैं कि जितना भी सर्टिफिकेट होगा वो आपको ओरिजिनल में ले जाना है और साथ में दो सेट उसका जेरोक्स मतलब फ़ोटोकॉपी ले जाना था। दो के बदले आप तीन ले जाइए और आपको पाँच, पाँच फ़ोटो बोला जाए तो बीस ले जाइए फ़ोटो, कोई दिक्कत नहीं, वापस आएगा, क्या दिक्कत है। तो हम एक कदम आगे रहेंगे हमेशा, क्योंकि हो सकता है कोई हम जेरोक्स करवाए उसमें क्या हुआ कि अच्छा प्रिंट नहीं आया या फिर कुछ कारण से ख़राब हो गया, तो वो क्या होगा, हमारे पास एक, एक या दो कम से कम एक्स्ट्रा सेट रहना चाहिए। document verification में हमको क्या-क्या लेके जाना है, तो पहला नंबर 17.4, ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, 17 का 17.4 में टोटल डॉक्यूमेंट के बारे में दिया गया है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है। तो इसमें सबसे पहले जो बोला गया मैट्रिकुलेशन, मतलब मैट्रिक टेंथ का सर्टिफिकेट जिसमें क्लियरली मेंशन होता है date of birth, date of birth, आपका नाम, फादर्स नेम वगैरह वगैरह, जितना मदर्स नेम वगैरह जितना भी होता है सब उसमें रहता है। मेनली वो डेट ऑफ बर्थ के लिए ही होता है, तो वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। आप पूछिएगा मैट्रिकुलेशन का कौन सा सर्टिफिकेट, तो आप, आप मैट्रिकुलेशन का एक आपका जो मार्कशीट आता है वो, और एक जो बोर्ड द्वारा जारी किया हुआ होता है सर्टिफिकेट वो, वो दोनों ले लीजिए, ये हो गया। उसके बाद ट्वेल्व का सर्टिफिकेट, मार्कशीट और जो बोर्ड द्वारा जारी किया गया सर्टिफिकेट होता है वो ले लीजिए, मतलब दो ये हो गया। उसके बाद आपका ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट, जो आपको मार्कशीट होता है वो, और जो बोर्ड द्वारा जारी किया जाता है वो। और हम तो बोलेंगे जितना भी आपके पास सर्टिफिकेट मौजूद है वो सब लेके जाइए, अपना रहेगा पड़ा हुआ रहेगा, लेकिन जो जो ज़रूरत है उसको एक अलग फाइल बना लीजिए और जो नहीं ज़रूरत है उसको अलग रखिए, लेकिन लेके सब जाइए। लेके जाने और आने में हमको नहीं लगता है ज़्यादा भार पड़ेगा और ज़्यादा रहता भी नहीं है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद लेके जाना ओबीसी, जो लोग ओबीसी है ध्यान दीजिएगा इस बात को, जो भी ओबीसी अदर बैकवर्ड कास्ट, ठीक है, NCL non creamy layer, non creamy layer है, तो उनको एक सर्टिफिकेट जो कि एनेक्सर क्या है, annexure two, annexure two clearly आपको नोटिफिकेशन में पूरा जो डॉक्यू ये है आपका मतलब फॉर्मेट दिया हुआ है एनेक्सर टू में, तो वो आप लोग डाउनलोड कर लें और उस पर हो, हो तो उस पर ही बनवा लीजिएगा अपना ओबीसी सर्टिफिकेट। उसके बाद क्या है, उसके बाद तो ज़्यादा नॉर्मल अगर कैंडिडेट है तो इससे ज़्यादा का ज़रूरत नहीं है, इतना ही, इतना ही चाहिए। और मेनली अगर मेनली देखिए जो सर्टिफिकेट आपके पास जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है वो तो है ही, उसके अलावा अगर मान लीजिए कोई ओबीसी है, ओबीसी एनसीएल है, तो उन लोगों को अपना सर्टिफिकेट ले जाना ज़रूरी होगा। बात करते हैं कि जो हमारा ओबीसी बनेगा वो कितना पुराना होना चाहिए, तो क्लियरली आपको मेंशन किया गया है 8.3, ठीक है, 8.3 में आप लोग ध्यान से देखिएगा। इनके पास ओबीसी सर्टिफिकेट का जो बहुत ज़्यादा टेंशन होता है कि कैसा बनवाए, बिहार सरकार का बनवाए कि भारत सरकार का बनवाए, तो ये जो है हम जनरल भाषा में बोलते हैं तो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जो जारी किया हुआ रहता है वही हमारा यहाँ पे सर्टिफिकेट बनना चाहिए, ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर का। इसमें जो है क्लियरली मेंशन किया गया है, आप लोग क्लाउज देखिए 8.3 देखिएगा तो उसमें पूरा पूरी तरह से दिया गया है कि ये एक साल, ठीक है, यहाँ देखिए कि लिखा हुआ है कि further in addition to community certificate ओ मतलब OBC, a declaration in prescribe format as per annexure two A has to be furnished by the document during document verification that he should not be belong to creamy layer। कि क्रीमी लेयर कैसे, मतलब एक एनेक्सर 2 है, एनेक्सर टू ए है, टू ए में अपना डिक्लेरेशन भरना है और 2 में अपना सर्टिफिकेट बनवाना है। The certificate produced shall not be older than 1 year, मतलब एक साल पुराना नहीं होना चाहिए at the time of document, मतलब document verification मान लीजिए आपका 15 तारीख को है तो उस दिन एक साल पहले तक का होना चाहिए, एक साल पहले का नहीं होना चाहिए। मतलब एक साल मतलब कम से कम वो मान के चलिए आप अभी अगर जा रहे हैं तो एक साल पहले, एक साल से पहले का नहीं होना चाहिए, एक साल के अंदर का चलेगा। एक चीज़ इसमें क्लियरली मेंशन किया गया जो कि हम बताना चाह रहे हैं, जितने भी कैंडिडेट हैं वो मतलब टेंशन में होंगे कि मेरा मान लीजिए किसी कारण से, मान लीजिए किसी कारण से आपका ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं बन पाया तो आप क्या करेंगे। इसमें क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि आपका अगर सर्टिफिकेट नहीं बनता है आपको क्या करना है। तो इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि in case, in case of not in entertained and the candidate of such candidate if, uh, if fulfilling all the eligible, इसके अलावा, इसके अलावा अगर आप जनरल कैंडिडेट के का जितना भी क्राइटेरिया होता है उसमें अगर आप फुलफिल हो रहे हैं तो आपको जनरल कैंडिडेट मान लिया जाएगा, मतलब आपका कैंडिडेचर जो है वो रद्द नहीं होगा। तो आप मतलब अगर ओबीसी सर्टिफिकेट हो फिर भी जाइए, नहीं हो फिर भी जाइए। तो मेरा तो यही बोलना है कि जितने लोग ओबीसी अगर हैं तो अपना सर्टिफिकेट बनवा के ही जाएं तो ज़्यादा अच्छा है, कोई तरह का टेंशन नहीं लेना है, जो है मतलब बनवा लेना है। और जो बनवाना है अच्छा से बनवाइएगा, नाम सही होना चाहिए, मतलब जो आप सर्टिफिकेट में जो नाम रहता है एंट्री वो एकदम मैच करना चाहिए, सही होना चाहिए। तो हर एक चीज़ ध्यान से देखिएगा और अपना साथ में अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड वगैरह जो जितना भी चीज़ है वो सब भी रखे रहिएगा। पैन कार्ड, खासकर पैन कार्ड, आधार कार्ड, ये दोनों रखे रहिएगा। भले इसमें लिखा हुआ नहीं है लेकिन हम फिर भी अपना तौर से बोल रहे हैं, उसका जेरोक्स भी रखे रहिए, कुछ फ़ोटोग्राफ्स भी रखे रहिए 15 से 20, ठीक है। ये सब हम जनरल जानकारी से बता रहे हैं, ये सब आप लोगों को रखने से अच्छा रहेगा। तो फाइनल यही रहा कि जितना भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका है उतना सबका सर्टिफिकेट, टोटल सर्टिफिकेट जितना भी आपके पास अवेलेबल है वो, प्लस में अगर आप ओबीसी हैं तो ओबीसी का सर्टिफिकेट, अगर ओबीसी का और आप जनरल में हैं तो इस ओबीसी का भी ज़रूरत नहीं है। तो ये सब आप लोग लेके जाएं और बस बस अब क्या, अब तो document verification होगा, उसके बाद ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग के बाद ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के बाद अपना पोस्टिंग, पोस्टिंग के बाद बस आ जाइए रेलवे में, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and keep watching.